नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? मैं आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज का जो वीडियो है उसे शुरू करने से पहले अगर आप लोग नए हैं तो वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लीजिएगा और अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में शेयर कीजिएगा। तो आज का जो वीडियो है वो है कि किस तरह से आप किचन गार्डनिंग की शुरुआत करें। तो मैंने जो कुछ भी इसमें इस वीडियो में शेयर किया है वो माली माली से पूछ कर ही किया है, तो इसलिए इसमें सारी चीज़ें मैं आपको वही बताऊँगी जो मुझे माली भैया ने बताई हैं और क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए। जैसे कोई नए लोग होते हैं तो उन्हें क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए अपनी किचन गार्डनिंग शुरू करते हुए। अगर आप इसे चाहे खेत में कर रहे हो, मेरे पास स्पेस है तो मैं खेत में कर रही हूँ। कई लोग इन इसको ग्रो बैग या जो गमले होते हैं उनमें भी करते हैं, आप इन्हें कर सकते हो। सब लोगों के लिए सेम ही होता है, एक ही तरह से सब्जियां उगाई जाती है। तो यहाँ पे आप खेत देख रहे होंगे, सबसे पहले माली भैया ने ये खेत साफ़ करा अच्छे से और इसकी फिर मिट्टी जो थी वो काफ़ी हार्ड हुई थी, ज़मीन बिल्कुल हार्ड हुई थी। तो फिर उन्होंने इस मिट्टी को बिल्कुल फावड़े की मदद से पूरा सॉफ्ट करा है और आप देख रहे होंगे मिट्टी काफ़ी हार्ड हुई थी, तो इसलिए उन्होंने इसमें पानी जैसे फवारा देते हैं वैसे करा। और उसके बाद ये जो मिट्टी है उसको बारीक बारीक कर लेना है बिल्कुल, तभी इसकी क्यारियाँ बनेंगी और तभी सब्जियाँ अच्छे से होंगी। तो सारी क्यारियाँ भैया ने फोड़ करके, इनको मिट्टी फोड़ करके बारीक करके, और को, कोशिश करें कि जो भी आप सब्जियाँ लगा रहे हो उसमें आप छोटी-छोटी क्यारियाँ बनाएं, तो इससे आपके लिए काफ़ी सहूलियत होती है और सब्जियाँ आपस में मिक्स भी नहीं होती है, गुडाई के टाइम पे कोई दिक्कत नहीं होती है। तो यहाँ पे छोटी-छोटी क्यारी बना के इन्होंने इसको बारीक कर दिया है। और इस जितना भी इस खेत से लकड़ी निकली होंगी या जो भी पेड़ों की कटिंग होगी, घास होगा, उसको एक किनारे पे यहाँ पे आ, आप रख देना, उसको फेंकना मत, क्योंकि बाद में जब वो ड्राई हो जाएंगी उसको जला के जो भी राख होगी वो आप अपने खेत में यूज़ कर सकते हो। और उस उस राख से जो है वो फंगस वगैरह या कीड़े होते हैं वो सब नहीं लगते हैं। तो मैंने भी यहाँ पे किनारे ये सब इकट्ठे कर दिया था, ये ड्राई हुआ होगा तो मैं इसे जलाऊंगी। अब बात करते हैं बीज बोने की। तो इस टाइम पे आप काफ़ी कुछ चीज़ें कर सकते हो, जैसे ये मटर, तो मटर है उसको आप रात में दो तीन घंटे भिगो लीजिएगा, फिर खेत में डालिएगा। और इस टाइम पे आप आ, मतलब आलू, लहसुन, मूली, राई और मेथी, जो भी इस टाइम पे बीज लगते हैं, गाजर और पौध जिन चीज़ों की लगती है, गोभी, वो सब कर सकते हो। ये विंटर सीज़न है, इस टाइम पे बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, हरा साग, बहुत चीज़ें होती हैं। तो उसी तरह से यहाँ पे भैया ने इन क्यारियों में, अलग-अलग क्यारी में धनिया, धनिया, लहसुन, मूली, राई, ये सब चीज़ें डाल दी थी अच्छे से एक बारी। और उसके बाद बीज डालने के बाद इन्होंने यहाँ पे ये कुदाल की हेल्प से ऊपर ऊपर की मिट्टी को ऊपर नीचे कर दिया था इतना, ताकि जो बीज है वो अच्छे से जर्मिनेट होएगा, अच्छे से उस पर पौधे आएँगे और जो चिड़िया वगैरह भी होती है वो भी इनको इस इस चीज़ से खा नहीं सकती। और ये एक प्रोसेस भी होता है, जब आप बीज लगाते हो तो आपको फिर इस तरह से बीज को दबाने के लिए हल्का हल्का ये कुदाल से चलाना होता है। तो इसी तरह से भैया ने सारे खेतों में इसको चलाया। मैंने आपको सिर्फ एक क्यारी दिखाई है क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है और सेम ही प्रोसेस होता है सबका। उसके बाद बीज बोने के बाद एक फंगीसाइड पाउडर आता है, वो सब्जियों का ही होता है, आप किसी भी शॉप से ले सकते हो जहाँ पे बीज मिलते हैं, वो स्पेशली सब्जियों के लिए आता है। तो आप वो डाल लीजिएगा, उससे सब्जियों पे कोई भी बुरा असर नहीं पड़ता या हमारी हेल्थ पे। तो वो डाला और उसके बाद यहाँ पर हल्का हल्का जो पानी होता है ऊपर ऊपर की सतह पे इसको, जैसे कि एकदम से जो ज़मीन है वो थोड़ी सी उसमें मॉइस्चर आ जाए, इस हिसाब से यहाँ पे फवारा चलाना है पूरा। आ, बहुत गीला नहीं करना है, हल्का हल्का चलाना है कि बस एक बारी ऊपर से एक लेयर सी बिछ जाए पानी की, इस तरह का करना है। तो इस तरह पूरे खेत में कर दिया था, ये पानी चला लिया था। अब बात करते हैं जो पौधे पौध होती हैं, जैसे कि शिमला मिर्च मिर्च, बैंगन, टमाटर और गोभी वगैरह भी आप लगा सकते हो। मैंने वो अभी नहीं लगाया, तो उन सबको आपने कैसे लगाना है आप देख रहे होंगे। यहाँ पे मैं काफ़ी पौध लाई हुई हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बैंगन की या किसी भी चीज़ की पौध में इस तरह से ये छोटे से इन्होंने एक ये बास्केट, ये प्लास्टिक का पॉट छोटा सा लगाया होता है, जाली ही बोलेंगे इसे प्लास्टिक की, वो लगाई होती है। तो आपको वो निकालनी नहीं है, उसके समेत ही आपको जो है इसको ज़मीन में लगाना है या गमले में लगाना है। इससे क्या होता है, जो उसकी रूट्स होती हैं वो इकट्ठे रहती हैं, वो ख़राब नहीं होती हैं। अगर आप उसे निकाल दोगे तो उसकी रूट्स बहुत ज़्यादा एकदम शौक में आ जाएंगी, पौधा ख़राब हो जाएगा। अभी छोटा बेबी प्लांट ही होता है ये। चाहे टमाटर, मिर्ची, कोई भी पौधा हो, उस जाली को आपने नहीं निकालना है। अब बात करते हैं आगे लहसुन की। लहसुन लगाने के लिए ना सबसे पहले आप खेत में इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर लें और लहसुन का जो ऊपर का पेपर जैसा छिलका होता है ना, पूरा एक्स्ट्रा जो होता है, उसको अच्छे से क्लीन कर लें और जो आपने लाइन ड्रॉ करी है उसमें अच्छे गैप में, मतलब अपना थंब से और नेक्स्ट फिंगर तक के गैप में उसको लहसुन को लगाएं। उसका जो पूंछ वाला हिस्सा है उसको ऊपर रखें, चौड़े वाले हिस्से को आप नीचे करें ज़मीन में। इससे क्या होगा ना, जब आप अगर ये गैप रखोगे और एक लाइन ड्रॉ करोगे तो बाद में जब लहसुन बड़ा होता है तो इसके पत्ते आड़े टेढ़े गिरते हैं, तो एक गैप बना रहता है और गुड़ाई करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। दूसरा, जब हम गुड़ाई करते हैं तो लहसुन पे तो इसका जो बल्ब होता है वो ऊपर की तरफ को आता है, तो वो उस पर कुदाल नहीं लगेगी। आप जब उस पर ये कुदाल चलाओगे तो वो नहीं लगेगी, ख़राब नहीं होगी, तो गुड़ाई करने में काफ़ी आसानी होगी। अब लास्ट बात करते हैं आलू लगाने की। इस टाइम पे आलू का सीज़न भी है, तो आलू लगाने के लिए सबसे पहले आप क्या करें कि इस तरह के डोल बना लें। इस तरह के डोल बनाने से क्या होता है, आलू जो होता है वो उसके वो जड़ों वाला पौधा है, वो जड़ों पे होता है पौधे के। तो आप जब इसे इस तरह के डोल बनाएँगे तो आलू जो है वो एक तो आपको बाद में जब आप निकालोगे तो आसानी होगी। दूसरा, आलू के ऊपर डायरेक्ट पानी नहीं डालते हैं, जो आप ये डोल के बीच का हिस्सा देख रहे हो ना, ये जो नहर सी बना रखी है, उसमें पानी हमेशा भरा जाता है और आलू में अच्छा खासा पानी चल डाला जाता है। तो उससे क्या होगा, आलू अगर आप ऊपर से डालोगे पानी तो आलू आपका सड़ जाएगा। और जब आपने ये डोल बनाई है, इसमें हर पंद्रह दिन बाद आपको नीचे से ऊपर की तरफ़ को मिट्टी आपको डालनी है। जब आप आलू को पंद्रह बीस, हर पंद्रह बीस दिन में, इससे क्या होगा, आलू के जो जड़ें हैं उनमें खूब अच्छे से मिट्टी रहेगी और इस, इसका यही प्रोसेस होता है। तो अभी इन्हीं सब्जियों का सीज़न है, अभी पंद्रह बीस दिन बाद फिर और गाजर और काफ़ी कुछ और चीज़ें भी आएँगी, गोभी वगैरह। अभी बहुत ही छोटी छोटी पौध थी गो, गोभी की, तो मैंने रिस्क नहीं लिया अभी लगाने में। थोड़ा पंद्रह दिन बाद और आएगा, तब मैं आपके साथ में फिर से एक वीडियो शेयर करूँगी। तो यही थी छोटी छोटी बातें। अगर I hope आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। Okay, bye.